सांख्य सागर पर जलकुंभी का कब्जा, झील के ब्रांड एंबेसडर मगरमच्छ कर रहे पलायन। शहर के नालों में बढ़ी इसकी संख्या। माधव नेशनल पार्क की सांख्य सागर झील को जलकुंभी ने पूरी तरह से जकड़ लिया। इसके चलते शहरी क्षेत्र के नालों में मगरमच्छों की संख्या बढ़ती ही जा रही है। मगरमच्छ अब अधिक संख्या में झील से शहर की ओर पलायन कर रही है। ताज़ा तस्वीरें जाधव सागर तालाब से सटे हुए नाले से सामने आई हैं, जहां एक साथ कई मगरमच्छों के झुंड को देखा जा सकता है, जबकि पूर्व में इतनी संख्या एक साथ मगरमच्छों की नहीं देखा गया है। इसकी मुख्य वजह नेशनल माधव नेशनल पार्क की सांख्य सागर झील चांदपाठा में फैली जलकुंभी को माना जा रहा है, जिस जिले में औसत वर्षा का आंकड़ा पुराना होने के चलते झील में जल स्तर की काफी कम है। इसके साथ ही झील को जलकुंभी ने पूरे तरीके से जकड़ रखा है। इसके चलते सांख्य सागर झील में रहने वाले हजारों की तादाद में मगरमच्छों को पाल पलायन करना पड़ रहा है। बता दें कि सांख्य साग के सागर झील से सटे हुए करबला क्षेत्र में जलकुंभी को जकड़ा हुआ है। इसके अतिरिक्त करबला में कुछ दूर जाधव सागर में जलकुंभी फैल चुकी है। सांख्य सागर झील को रामसर साइट वेटलैंड का दर्जा मिले दो साल से अधिक का समय गुजर चुका है। लोगों को अंतर्राष्ट्रीय दर्जा मिलने के बाद उम्मीद थी कि झील का संरक्षण होगा, लेकिन प्रशासनिक लापरवाही का आलम यह है कि यहाँ बोटिंग तो बंद ही हो गई। यहाँ सबसे अधिक संख्या में आने वाले लोग मगरमच्छों के जीवन पर भी संकट आ गया है।